मॉर्निंग बेटा। आज हम लिखेंगे ज से जहाज़, ठीक है? तो आप पिक्चर देखेंगे पहले, ये देखो ज ज, जहाज़, ठीक है? ठीक है? ज से जहाज़ कितना है सुंदर, है ना सुंदर? ये कहाँ रहता है जहाज़? पानी के अंदर, ठीक है? तो अब मैं आपको लिखना बता रही हूँ। तो बेटा सबसे पहले आपने अपने मम्मा से ऐसे डॉट लगवाने हैं। डॉट डॉट के ऊपर ज लिखवाना है ना? फिर उसके ऊपर आपने पेंसिल चलानी है। तो ये देखो, मैं भी आपकी तरह ऐसे मैं आपको बता रही हूँ कि ऐसे डॉट से डॉट मिला लेना है आपने। ठीक है? क्या मिलाएँगे? डॉट से डॉट मिलाएँगे आप अच्छी तरह से। ठीक है? तो देखो बेटा, जैसे आप पेंसिल से लिखेंगे, वैसे मैं भी लिख रही हूँ। ऐसे फिर सीधी लाइन, पहले आप ऊपर लाइन दे लेंगे सीधी, फिर ऐसे डॉट डॉट को मिलाते हुए ऐसे सीधी लाइन, फिर आपने सीधी लाइन देनी है इस साइड को, स्लीपिंग लाइन जिसको बोलते हैं, ये लाइन के ऊपर देनी है आपने, ये जो बीच वाली लाइन है, फिर यहाँ से आपने ऐसे गोल कर देना है, ये बन गया ज जहाज़। फिर से देखेंगे, ऐसे डॉट डॉट मिला देना है आपने ऐसे, है ना? फिर सीधी लाइन, इस साइड को लाइन, फिर आपने यहाँ को ऐसे मिलाना है डॉट डॉट को, डॉट डॉट को बाहर निकालेंगे या अंदर को करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। ऐसे मम्मा ने आपकी ने डॉट डॉट के ऊपर ज जहाज़ लिखा होना है और आपने उसके ऊपर पेंसिल चलानी है, ऐसे सीधी लाइन और इस तरह से, और यहाँ से ऐसे डॉट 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 को मिलाना है। ये बन गया ज, ज से जहाज़। ठीक है बेटा, तो इस तरह से आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, करेंगे सभी बच्चे। तो आपने इस तरह से बेटा लिखना है इन डॉट डॉट के बीच में। मैंने देखो आपको पूरा का पूरा पेज जो है वो डॉट के ऊपर ज जहाज लिख के बताया। इन डॉट डॉट को आपने खुद मिलाना है। मैंने आपको मिलाना भी बता दिया कि कैसे इनको डॉट को मैच भी करना है, डॉट डॉट को मिला के लिखना है। ठीक है बेटा, तो इसकी प्रैक्टिस करेंगे आप सभी बच्चे। ठीक है, ओके।